सब्सक्राइब जी एस अंदोलन ना जुड़े होए मेरे देशाव देशां देवेच बेठे बहुती प्यारे अंदोलनकारी दोस्तों अज तक दियां जो साड़े प्रोग्राम सी गे एक ता ता तानु सारे नो पता लागया होना है कि शहीदिया जम सरदार पगद संग दे चाचा जी सरदार अजीत संग जी दे आज देन सी गा पगडी समाल जटा देव सबजों मतल जद जो देन मनाया गया पूरे देश दे अंदर और सारे ही बोड़ना देव ते ओस देन नो अज पूरा मान सनमान देना सथकार देनाल मनाया गया और आज तो हनो पता लागया होगा कि आज स्टेई दे उत्तों उनना दे पतिजा जी और उनना दी पान जी नुए थे भी सनमानत किता गया और उनना ने भी अपनी काल मतल पूरे दी पूरी जीवनी चाचा जी संग दी उनना दी पान जी ने रखी और पूरे सदकार देना उननों अज पूरे दा पूरा देन समर्पत रहा चाचा जीत संग दे उस लहर नों जो पगड़ी समाल जटा दी लहर चलाई सी और उदे तों सानों सबक लेंदी भी लोड़ा है कि जैस तरह चाचा जीत संग ने और लड़ाई बहुत लंबी लड़के इस पगड़ी समाल जटा लहर नों एक नमा रूप हुकी सी और उस गीत दे रहीं और उससे तरह आज लोड़ा है कि मुर्द बारा असी ओना लीहा ते चल दे हुए उससे तरह अंदोलन नों मजबूत कर दे हुए और लंबे तरीके देना लड़ाई नों लड़दे हुए इस लड़ाई नों लड़नदा तहिया करिए और एपरोग्राम रखे गया से आज और नाली कल नों चौवी फरवरी नों एपरोग्राम रखे गया है कि सरकारी जबर जड़ा हो रहे है अज साड़े अंदोलन कारी बीरां दें उत्ते और जैसे तरह दंकरी नेतिया अंद सरकार अप्णा रही है तरह तरह दे पर्चे साड़े वक्ष किसाना दें इन्हाने धर्ज कीते हुए ने और पूरी जोर लागे सरकार ने साड़े जड़े वक वक स्टीटां देविच लोग बैठे ने उन्हानू नोर्स पेज के परिशान किता जा रहे है और उन्हानू इत्थे जड़े कोई लोग के विचारे नोर्स नू सुनके इत्थे सरकार को लियाव दी इन्वेस्टिगेश जोएन भी कर जांदे है उन्हानू पुर्णा देते पर्चे दर्ज करका है तो उन्हानू जेलांदे वेस्टिगेश जा रहे है इस सारे दे सारे मतला सरकार दे इस दमनकारी निती नू जबाब देन वास्ते प्रोग्राम लिक्या गया के पूरे देश दे अंदर चोवी फ डिते जानें है जेड़ा मंग पत्र किसान एकता मुर्चा जेड़ा सार अपना ऐटी सलदा जो चल रहे है पेज एदेती ओप पाया के जा चुकिया है सारे साडे जड़े वीरने ओ दे तो ओ अपना मंग पत्र दे कापी जरूर रसीव कर लेन और ओ मंग पत्र अपा सारे ने जोर शोर देनाल पूरे देश दे अंदर देना है और नाली ज़रा छबी फर्वरी दा देना है ओ भी देन मतलब साड़े उना शहीदानो याद करना है जेड़े साधे किसान शहीद होए ने और उनू साधी नौजवान पीड़ी जड़ी एथे अंदोलन दे बच लगातार जुटी होई आए एना नौजवाना ने ओस दन इस अंदोलन दे बच श्टेज नू अपने टंक तरीके दे नाल जेस्तरा स्युक्त किसान मोर्चे दे दिशान नर देशान दे अनुसार ओस नौजवाना ने स्टेज दा संचालन भी करना है और स्टेज दे उत्ते मतलब बलारें दे तोरते वी स साथे नौजवान कोश पार्टिस्पेट करनेंगे बोलनेंगे अब दी गल रखनेंगे तो ओ सादा सारा दा सारा मतलब शबी फर्विर्दा जिड़ा देना है ओ एस तरन दा रखे गया है नाली जड़ी सताई फर्वरी है सताई फर्वरी नू पगतर विदास जीदा जनम देना है ते नाली चंदर शेकर जादा शिह दी देना है ओ धन जरा है ओ उना दो नहीं शक्षियतां नौ समर्पत होएगा और पूरे देश दे अंदर इस देन नौ मनाया जाना है और इत्धे भी जन büy जड़ी हैस स्टेजर चल दियानने इन इना स्टेजियां इना स्टेज अपसार ने एक जोट होके एकता बना के एक मुट होके इस अंदोलन नो बल देंदी कोशिश करनी है ताके एसाड़ा जड़ा अंदोलन है ज़से तरह सरकार अज तरह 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 तर पूरा देश उठके अंदोलन्दे वे शामल होया थे बड़े बड़े पंचैता महा पंचैता हो लगियां ओस विले नरिंदर तोमर जी अगों एक है रहे ने के बहुत बड़े गां पीडादे नाल बड़े काठ करके कनून वापस नहीं किराए जा सकते दा मतलब समझ चुकी है बीजेपी सरकार नों पता लगे चुक्या है के पूरा देश अज अंदोलन दे राष्टे ते तर चुक्या है अब पूरे देश दा किसान अज जागरत नजर आ रहे है और बीजेपी अंदरो डरी होई नजर हो आ रही है इना ब्याना दे रहीं सो साड़ी बें क्योंकि सता तो ड्रदे ए लोक साड़ी मंग मनन देली मजबूर होन गई और जिड़े जिस तरह असी अगे भी कल करी है कि ए जिड़ा लडाई है एक गैट दे खिलाफ लडाई है और उन्हों सरकार अपने आप साड़ी जिड़ी मंगा है जिड़े इन्हों पता लगागे साड़ी कुरसी हेलदी है साड़ी सदा जानदी है फेर इन्हों गैट गूरदा दबाव बिलकुल चकना पाएगा और चकन गे और चक के अपनी एस मंगणूँ प्रवान करन लें मजबूर होन गे और अपने ज़िए कनून रद करनली सरकार नो अपने गोड़ां दे बालते लिए अपनों लोड़ा कि इस अंदोलन नो पूरे देश देवच फलाया जावे ताके जिम्याज यूपी दे विच्चों बड़ी पदर दे उत्ते मतलों इनना दा विरोध हो रहे है इसे तरह बिह यह ज़िए थे कुराकै गंबी हीरत दे नाला विचार के अंदोलन वगशय तॉरणदी लोड़ा है अपगनों के एकता अब ऑना की एकता तो बगेर अंदोलन जित्ता नहीं जा सकता एकता बहुत जुरूरी है एकता नाल एंदोलन जितना गई बहुत बहुत तन्वाद वाईगर जी का खालसा वाईगर जी की फत्र